दोस्तों नमस्कार मैं मृतुंजय आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल सटिक परामर्स में और आप जानते हैं कि हम लोग एक्सपोर्ट इंपोर्ट से डिटेड वीडियो बनाते हैं आप लोगों के लिए गोल्ड जुलरी, इस्क्राब, टी, बहुत सारी चीजों के उपर घी के उपर हमने वीडियो बनाया कि कैसे आप एक्सपोर्ट का काम कर सकते हैं तो उसी सिलसिले में एक टॉपिक आजम कभर करने वाले हैं कि आप एक्सपोर्ट तो करते हैं मगर बहुत सारे लोगों हैं जो की तो इस ने थाहिए हैं या इस बीजिनस में आना चाहते हैं एकस्मोर्टी इंपोर्ट्स विजिनस में जाएं strengthen का पाट पाइर विश्कार कर रहे हैं कि क्या करें कैसे पोड़क्ट चुन और उस प्रोड़क्ट में क्या या चीजे आपको देखनी है ताकि आपको एक्सपोर्ट कर पाएं क्योंकि एक्सपोर्ट करना बड़ी बात नहीं है चूजिंग राइट प्रोड़क्ट फुर्ट राइट मार्केट यानि सही वस्तु सही बजार के लिए उसका चैन करना बहुत जोड़ी है क्योंकि मार्केट बहुत बड़ा वर है और आपको जो एक्सपोर्ट पा काम करना है तो थो थो लॉंग टर्म सोच के काम करना है एसी वस्तुवों का चुनाव करना है जो लंबे समय तक आपको बजार में टिका पाएं और आपको प्रॉपिट और मुनाफ़ा कमा के दे पाएं क्योंकि अगर आप सौट टम चीजों में जाईएगा तो लंबा व्यापाद नहीं कर पाईएं तो आज हम इसी टॉपिक के उपर बात करने वाले हैं कम से कम 6 ऐसे पॉइंट हम आपके सामने रखेंगे जो एक निव कमर को एक निव श्टार्ट अपको जो एक स्पोर्ट का काम करना चाहता है उसको हमेशा नजर में रखना चाहिए बिजनसी श्टार्ट करने से पहले वन बाई वन हम स्टार्ट करते हैं, तो पहला जो point है, your interest, आपका interest जिस product में हो, जिस product के बारे में आपको जानकारी हो, उस product के उपर पहले काम के लिए, उस product के बारे में जानिये, और उसी product का export अगर आप करते हैं, तो आपके लिए काफी अच्छा होगा, दूसरा point है, your experience and knowledge about the product, अब आप जिसे आपका interest मान लिए मोबाइल में है, तो जानिये, या मान लिए अगरी कल्चर है हमारे इंडिया, तो अगरी कल्चर के किसी subject के उपर आपका है, तो आप पहले पता कीजिए कि वो product क्या है, कहां पे वो सबसे ज़्यादा हमारे इंडिया में मिलता है, क् इंडिया में बेच को उसको कितना profit लोग कमाते हैं, बाहर आप बेचिएगा तो आपको हमेशा available हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, क्या rate पे आपको मिलेगा, 12 महीने इस product का supply है की नहीं है, ये सारी चीज़े आपको देखनी है, उसके बाद ही आपको product का selection करना है, तीसरा ह जो मैंने आपको बताया, इसलिए availability of product in home country and competitive price, यानि आपको देखना है, कि आप जो product चूस किये है, कि वो market में हमेशा available है की नहीं है, ये price उसका कितना अच्छा है, पता चला कि आप जो price दे रहे हैं, बाहर के आसपास के country के लोग उससे कम price में दे रहे हैं, जिसे अभी ए आपको बहुत सारा करते हैं, चाय का, तो चाइना ने क्या किया, उस market को खराब करने के लिए, नेपाल के थुरूप उन्होंने चाय का dumping कराना चालू किया, यानि कम दाम में एकदम घटिया quality दे के market खराब करने की कोसिस की, तो ये सब भी आपको नजर पे लखना है, कि वे पोर्सिंग अच्छा रहेगा, आपका product अच्छा रहेगा, तो बिखने में कोई दिक्कत नहीं होगा, जौता पॉइंट है दोस्तो, overseas market for the product, आपको सबसे पहले government के बहुत सारी website है, अभी तो Google आ गया है, social media है, statistics है, बहुत सारा चीज आपको पहले देखना है, कि overseas जो country आपको काम करना है, और वहाँ पे उस product का demand कितना है, उस product का market कितना है, उस product में कितने competition है, और पहले से कितने country के लोग काम कर रहे है, जो आपके आसपास के competitor है, वहाँ पे क्या rate दे रहे हैं, उसके बाद ही आप उस product का selection किजिए, पता चला कि आपने demand देखके, भीड कर लिया और आप जाकर वहाँ फेल हो गया, ऐसा जरूरी नहीं है, जो बहुत बड़ा market है, तो वहाँ बहुत बड़ा competition भी है, आपको देखना है कि छोड़ा सा कोई market जो अभी तक उस चीज के बारे में उतना mature नहीं हुआ, अगर वहाँ पे आप गुस्ते हैं, तो आपको सिर्लंका से हो रहा है, तो competition अच्छा खासा अभी है, तो पहले जो मुनाफ़ा आदमी कमाता था, अभी अगर product ठीक ना रहे, तो उस तरीके से मुनाफ़ा उसमें नहीं कमा सकता है, फोड़ा सा यह मितने साब को product में बनाना पड़ेगा, छोटा point है, demand and trend और profit margin, आप जिस product में deal कर रहे हैं, उसका देखिए कि इस country में आपको export करना है, उसका demand trend क्या है, मतलब लोगों में उसकी रूची कितनी है, लोगों का वहाँ का daily habitat, मतलब रोज की जिंदगी में उस product का क्या उप्योगीता है, क्या उची नहीं है, कि रोज वो सुबा उटके खा रहे हैं, या ये सारा कुछ calculate करने के बाद ही आपका profit margin रहता है, तो थोड़ा सा ये law और नियम कानून भी आपको देख के ही product का selection करना है, कि किस product पे government support कर रही है, आपको subsidy दे रही है, export करने के लिए, कौन सा ऐसा है जो restricted है, ये सारा जो है आपको DGFT के website पे मिल जाएगा दोस्तों, और च्वाटा point है, export regulation and applicable duty in home country and exporting country, जैसा मैंने अपने बताए, कि आपको पहरे देख लेना है, कि जो product में आप deal कर रहे हैं, वो product का हमारे देश में कितना duty कितना है, हमारे क्या government उस पे कुछ duty लगा रही है, export करने में, या government नहीं चाहते कि इसका आप export बाहर करें, या मालने ज जेगा, उनका importing का duty कितना है, ताकि आपको सारा calculation आप कर पाए, ऐसा नहीं कि पताचला आपने भेज दिया, और import duty या इसका जनकरी नहीं हुआ, उसके बाद वहाँ पे माल सीज हो गया, आपका बायर आपका समान नहीं ले रहा है, तो वहाँ पे आपको loss हो जाएगा, वही जो duty है, home duty उसका, और उसके बाद पिर देखते हैं कि माल बंगा के उनको तो और महेंगा पड़ गया, तो महीं पे छोड़ देते हैं, फिर last में उसका option ही होता है, इस तरीके से selecting for the product export potential market, अगर आप इस तरीके से काम करते हैं, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है, काम आ के मिल सकते हैं, इस पर हम आपको और भी details से इन subject के उपर समझा सकते हैं, दिखा सकते हैं, कैसे lead मी कलता है, कैसे market होता है, कैसे product tools किया जाता है, कहां से product selection कीजिएगा, sourcing कीजिएगा, इन सारे subject के उपर, वीडियो थोड़ा लंबा हुआ, मगर काम का चीज हमेसा लंबा ही मिल सकते हैं, ताकि आपको काम कर पाएं, और आपको आगे लेकर जा सके हैं, आज के लिए इतना ही दोस्ते, नमस्ता